कि आप लोगों का स्वागत करती हूं इस ऑनलाइन यूटूब वीडियो टिटोरियल में जहां आप सीखते हैं एकाउंट विद प्राइम टैली या फिर टैली प्राइम फ्रेंड्स यह हमारा यूटूब का प्रमोशनल वीडियो हैं आईए इस वीडियो में मैं आपको आप एड्रेस डालते हैं वह एक ही एड्रेस आपको बारवार ओपन होता है तो अगर आप जिसको वह इमेल कर रहे है डाटा उसकी दूसरी ओप्षन किस तरह से आपके सामने हाइलाइट होते हैं इसके लिए हम आते हैं हमें एक भावचर ओपन करते हैं कोई भी देव बुक पे आते हैं और देव बुक से हमने एक वाउचर को फान कर अपेंड कर लियें। मानों आपन की अपयर हम इसका डूक है हमके इमल कर दिते हैं अपना एड्रेस और जो भी होता है वह डाल कर अंधर कि अधर आप निकालते हैं वाक्त हमारे बिल पर जो होता है वह अपशन होगा ने फाक्त का और तो उसके लिए मतले पास एक आते हैं एक ही एड्रेस का जो ऑप्शन होता है वो बार-बार आजाता है आप उसको कैसे जिसे आप भेज रहे हैं उसकी भी आपको एड्रेस आए तो कैसे हम उस फीचर को अनेवल करें उसके लिए हम प्रेंट के और मोर पे क्लिक करेंग ओर वहां से आपको मिलेगा पाटी डीटील्स है फीट इते हैं आप स्ट्रोका कांशाइनिंग को येस करेंगे Помीगत फिर न्यवा है यह वो invoice में change हुई या नहीं हुई उसे देखिए और फिर आप address वहाँ पे change कर दीजिए अगर आप जिसे consigning की printout कर रहे हैं और जो address आप उसको send कर रहे हैं उस address को change कीजिए और फिर वापिस से आप print पे जाए और फिर configurations पे आए और party details पे आप show more करते हैं तो आप वहाँ पे देखेंगे कि आपका address जो होता है वो change हो रखा होता है पार्टी जो भी पार्टी का होता है वो master's में और अप उसे और एक और options होते हैं जो की address from party master's उसे आप नो करके accept करेंगे तो आप उसकी preview जो आप इसे check करेंगे तो already आप में जो वो consigning की होती है options वो show हो जाती है जिस पार्टी को आप details भेज रहे हैं तो वो दोनों जगह का address करता है बट यह educational mode में नहीं होता है जैसे हमने configurations पर आया और show mode पर options किया तो यहां पर आप देख सकते हैं printer की setting आ रही है header information आ रही है company details आ रही है advanced configuration आ रहे है बट इसमें अभी party की जो हमने options आपको consigning की yes करने बोली पार्टी details के लिए उसके options अभी यहां पर नहीं आ रही है उसके लिए हमें कि उसके लिए हमें जो होगा वो टैली प्राइम में registration करवाना होगा और जो registered होता है हमारे company टैली की जैसे कि हम अभी educational mode पर टैली में work कर रहे हैं और जब हम registration mode पर करेंगे टैली में work तो उस टैम वो आपको देखने को मिलेगा मैं आपको बता रही हूं वह आप इस टैली open करके कि वो आप किस options में जाएंगे और open voucher और alt पी करने के बाद आपको configurations मिलेगा पार्टी details की तो आप वहां से जा करके consigning की जो सो consigning की options होगी आप उसे yes करके alt z करके consigning open करके invoice में changes invoice में जाके address change कर देंगे और महां से आपको आप अगर license लेजर रखे हैं या फिर license reactivate कर लिजे या फिर activate new license अगर new license वाले टेली options में जाएंगे तो भी आपको वो consigning वाले options मिलेंगे reactive में भी मिलेंगे और use license अगर आप license का use करके company work कर रहे हैं तो आपको consigning figure की options use करने को मिलेगा और आप वहां से पार्टी की सारी details अनेवल कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आपने सीखा किस तरह से हम पार्टी की जो consigning होती है उसे प्रिंट आउट में other information के जरिए दो दोर address कैसे तरह से हम send कर सकते हैं कि हम उसकी जो हमारी company के address हो और जिसे भेज रहे हैं व आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए अगर आपको कोई डाउट है इस वीडियो में तो आप हमारे दिये गए नमबर पर कॉल करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं कौन साइनिंग ऑप्शन्स यूज़ करने के लिए अगर आपको हमारे complete कोर्स की वीडियो चाहिए तो आप IPT Excel School की mobile app डाउनलोड करें और वहां से आपको मिलता है complete teleprime की basic to advance वीडियो जिसमें आपको सीखने को मिलता है complete VVA, Excel with microprogramming, advanced Excel with formula, one to one live class जिसे की आप कैसे contact करें तो mobile की app नीचे description box में दी गई हुई है आप वहां से फटाफट mobile app डाउनलोड करें और घर बैठे आप अपनी मन पसंद की सारी वीडियो ज देख सकते हैं और purchase भी कर सकते हैं So thanks for watching this video, thank you